कि अचिस्टी विचार चर्चाज आप सब्सक्राइब बहुत स्वागत है पंजाबी विवाग वलों आयोजित आचिती जड़ी संगोष्टी है वड़ी महत्वपून विशे के चर्चाज आयोजित किती है और इससे बहुत सारी दिशा और आयाम सानुद देखनों सोचनों समझनों मिलनगे इस विखे से उसे जड़ों अपन चर्चार चुरू करांगे तो उससे पहले मैं इक दो गल्ना थाड़े नाल सांधी करना जावांगा और उससे बात में डॉक्टर निर्वैर जी नों आमंत्री तरांगा कि यो अज़दे मुख वक्तान थाड़ा परिखे विकरांगे और उना ते बारे बीड़ी जानकारी है उना दी उखलब्धियां देश्चे ना सानुख भूब भूब करांगे लेकिन पुनिता ते तौरते में अज़देना तो यह कि पारत्दी परंपरा देविच ग्रंत बड़ा महत्तुकून शब्द रहा है ग्रंत संस्क्रिटी ही अपकां जे कहिए तब बड़ी ताथीन ग्रंत संस्क्रिटी रही है वेदा पुराना तो लेकर के अज़द लिखे जान देने किताब कट शब्द प्रियोग होन लग गया उस तो पहले पुस्तफ शब्द प्रियोग जादा होंगा ते गा लेकिन पुस्तफ और किताब वो अर्थ नहीं दिन्दे जड़ा ग्रंत शब्द सानु अर्थ दिन्दा है ग्रंत दी जड़े आयाम ने वो किताब और बाक्ती शब्द जो है पुस्तफ वो नहीं दिन्दे अर्थ ग्रंत विच्छ ग्रंत संस्क्रिक्ति जदों आपका देख दें हैं पूरी पार्थी परंपराच ते आदी ग्रंत श्रीगुरु ग्रंत साब जो है उना ता सर्वोत्तम स्थान है एक आदी ग्रंत नाम होर भी रख्या जांदा है वालमी की रामाइंड यू भी क्या जांदा है लेकिन पज़त्मानी दे संदर्वज और शिख्थी दे इतिहास्च जो आपका देखने हैं कि जो जीवित गुरु नू स्थान दिश्टा गया है श्रीगुरु ग्रंत साथ नू वो एक बिलकुल ही अलग तर्थे खानू लाजाने है कि ग्रंत साहब एक पूर्ण जीवित व्यक्त एलिक्षण को है कि इसलिए उस जो जो है आनो दर्शन होंदे कि जो विचार मिल देने वक पूरे देपूरे कि जीवित है थे वल जीवित विचार में है तो इसलिए हम श्री गूरुबुरह शॉप ज ấyो पहार य्लम समझन लेए उसीनों के आंचे रख्तर के डॉक्टर निर्वैर गूझ्थ सेमिनार अजदा योजित कता है इक दो गल्ना कहके मैं भाट जान दो पहले उनू समझन तो पहले और अभ्यास करन तो पहले उन्हों कीड़े है क्योंकि पंजाबी चोंना हाथ फुला नहीं मेरा चलदा लेकिन यह है कि तुसी यह नों पंजाबी सी सुंझिए सबतों पहले अधिकारी कौन है ग्रंत पढ़नदा या पार्ट परनदा या समझनदा उस अधिकारी दे केड़े केड़े गोन होंते ने उनों की की चीजां पता होनियां चाहिए दिया जिसकी वजानाल ओ अधिकारी बनदा है दूसरा है कि उस दा विखे की है ग्रंथ दा विशे की होना है एवी सानुपता होना चाहिए है विशे दा मतलब है कि उस ग्रंथ दे विच की की प्रतिपादित किता गया है हम तीसरी घन है श्रड़ की है ग्रम्ठ करता अपने विशेदेनाल अपने इनाल और जड़ा पढ़ने वाला है जड़ा पढ़न वाला है जड़ा समझें वाला है उसरे हुअ यह लिग को और कि प्रियोजन की है कि भी किसली तुसी पढ़न जा रहे हो किसली समझन जा रहे हो किसली तुसी ग्रंठ दी शरण च आ रहे हो तो ए चार चीजां सानू सपश्ट होनियां चाहिए जिना देबारे मैंनों उमीद है कि चर्चाच के सारी गल्ला उबर के आन दिया इस दे नालनाग पार्टिय परमपरा देविच तिन चीजां होर भी हुंगियां ने कि जदो अपकर किसी भी ग्रंथ नों परिभाशित कर दे हैं या समझन दी कोशिश कर दे हैं तो उनों तिन तरह समझन दी कोशिश कीती जान देने अपचारिक रूप देविच एक है कि उसका सजाती है वो अपने जैसे ग्रंथां तो उससे जिस तरह से ग्रंथ कड़े कड़े ने और उना तो अलग किस तरह है ग्रंथ तो बहुत हारे है लेकिन अपने जैसे ग्रंथां तो किस तरह अलग है पहली गल्थ ए होंगी है सजा इस रिवाशा विजाती है कि दूसरी तरह तो किस तरह अलग है कि अ अलग है और टीसा है परभाशा अपना लक्षण की है ग्रांत दा वो अपना लक्षण की है ये तिन टीजावी सान्नू त्यांच रखनियां क्या हिती है ते इस द्रिष्टी नाल अप्मा जबो श्री गुरुप ग्रम साथ दे सेवा विच जावांगे ते अपना देखांगे कि शान्नू इनने सारे आयाम देखन नू सोच नू विचार करन नू मिलेंगे कि औट किसी विषेशज्य तो बगयर किसी विद्वान व्यक्ति तो बगयर अपन उस प्रवेश सिद्दी सिद्दे नहीं कर पावांगे इस पूरा व्यवस्था चाहिए है समझान वाला व्यक्ति चाहिए है तद उन्हां दे सेवा ज़्दों अपस्तित होने हैं तो फिर समझना लगदी है कि उस देविछ है कि और जिसले सानु प्रयास करना चाहिए सब लोगानों कोशिश करनी चाहिए आधि ग्रंदे बारे तुसी सभी जान दे हो उससे बारे मैंनों ज्यादा गल नहीं करनी हो जौक्ट साब करेंगे डौक्टर सिकंदर जी कि मैं कि इसे विच बहुत सारे पक्ता भी वानी नों लिखता गया है और जिना दे 352 लोग संख्या बंदीन है उससे बारे भी जौक्टर साब चर्टा करेंगे लेकिन मैं एक आखरी गल फार्टे नाल जड़ी सांधी करना चाहिए ओ है कि हर ग्रंत देविच कुछ एक खास शब्दावलियां होंगी है यह ओ शब्द थानों ठीक ठीक पकड़त आजम जड़ा मुक्ष वक्ता होंदा है या जड़ा थानों गाइड करेंगे अला होंदा है अगर ओ थानों ओ शब्दां ते सही-सही अर्थ समझादवे यह थ केवल अपना मत्था टेक के रह जांगे थानों समझनी ओ आएगा तो इसलिए आज दे इस विशे नूँ विशे विच प्रवेश करन लेए जदों अपना संता दीवाणियां पक्ता दीवाणियां तो बारे गाल करांगे तो उस चेसानों प्रकास शब्द भी दिखनों मिल कि अर्थ है अकाल पूर्फ दी जरों गाल आएगी अपनों समझना पएगा कि पूरुष शब्द की मतलब हुंदा है कटोगट ओ मेल अर्थ देश्प्रा नहीं है जिए चेटना चाहे तो पूरुष अपना की अर्थ है करम शब्द की अर्थ है करम अपना स्थारे कह देने अर्थ ने चाहिए और किस तरह चैए और किस तरह जड़े है पास्ता ने इन शब्दानू समझया है माया शब्दनू समझया है और बड़ी इंट्रस्टी एक चीज़ है कि ज़़ों आप प्रग्रत या पक्षटी शब्द प्रयोग कर देए इसा पक्ती दा मतलब हुन दा कि उत्य जदों किसी शब्द दा गौन अर्थ मुख्यार से चड़के अपना गौन अर्थ जबारे गल कर दें तो उनु पक्ति केंदे नहीं लेकिन एक पक्ति जदो अपना इस अर्थ विच ले आए परमात्मा भी स्मर्ण से करंद ले आए इश्वर दी शरण से जान दी गल साटेली विचार्थ करनवली की किलना होन गियां जिससे बारे आज जो मुख्य वक्ता बहुत सारी कलना सानों परिचित करांगे और चाटा ज्यान वर्दन करन को इन ही शब्दानाल मैं आमंतर्ज कर रहा हैं डॉक्टर निर्वै सिंगे नू जो अध्यक्षने देपार्ट कर देपार्टमेंट पंजापी एसनी पर जंबाला के तो आज एक अधे खाटेली से वक्ता नाल खाटे भी करांगे और जी आयानों भी आक्षन दिपार्टमेंट पंजापी की गुरुट रंसाव वर्द ये उनिवस्टी पतेगर साथ को नाल तुड़े होएं में उना जे आज दे सेमिनार जिस्ता विशा गुरु गरंसा विच दर्ज पगत बाणी दा विचारत दर्शन जो दो इस टोपिक बारे सोचा कि पगतादी बानी बारे गुरु साहिबान बारे तो बहुत गाल लुन दिये पर पगताबारे सहती खित्र वेच शैद कट चर्चाउं दिये ते साधे सामने जो तो विदवान दी आसी पाल कीती थे डक्टर सिकंदर सिंग जी दा नाम आया जो की मुखी पजाबी विवाग गुरु गरंड सही वर्ड युनिवरस्टी फतेगाड सहीब वेच शेवान बारे ने जिना दी पीएच डी दा विशावी कबीर सहीब दी बानी है नाल डक्साव दियां दो कताबां चप चुकी है ने जिदे विच एक पगतबानी दा पकाई मुहांदरा अते मुहावरा इस उत्ते इस विशी उत्ते इना ने कताब प्रकाशित करवाई अते नाल ही डक्साव वक्वक सेमिनारा विच पच्ची तो जादा खोज पत्तर दी पेशकारी कार चुके हैं जिनना विच ज्यादा पगतबानी या गुरुबानी उत्ते इना दा ज्यादार सर्च दा जड़ा त्यान के इंदरीत है नाली डक्साव इटर्नल यूनिवर्स्टी बडु साहब हमाचल प्रदेवेश विच असिस्टेंड डीन आर्ट्स अते सैं इना दा अधे अपन खेतर या अधे अपन खेतर दे नाल ए जुड़े हो यहन अते जे इना दे अपा इना दी सेवादी गाल करिये या इना दे सैती खेतर दे वेच इना दी एक पैचान दी गाल करिये ते एक पंजाबी दे उग्ये विद्वान वज्जों जिना दी सब्सक्राइब नाम आया नानी मैं सवागत करदा है डक्टर दिलजीत को और जीदा जो अनदा वी सबागत है डग्टर गुरेंदर सेंग घंडा जी जिननादा में विजारती वी रहा हां करणाल खाल सा कालेज दे वेच मुखी पञ्जाबी वाजब लो सेवा ने बारे हैं उनदा भी सबागत है डाक्टर गगंदीप कोर जो की डीएवी कोलेज अंबाला सीटी वेच पंजाबी वाग दे मुखी हान ओवी एदे नाल जुड़े हो हैं साधी सेमिनार दे वेच ते डाक्टर तिलक राज जी जो जिन्नादा में विद्यार्थी वी रहा है चुक्या हां जो खालसा काल यम्ना साधी सेवा निवारे हम ओवी सजडेनल जुड़े हो हैं इस दे नाल डाक्टर बलेश ची जो सटे स्टी कोलेज देविच ने लाइब्रेरी आं तो, टे डक्टर वीजे शर्मा जी यो की हिंदी वाग दे मुखी हम ओवी साधयनल जुड़े हो हैं अते नाल ही स्खास्त हो ते डक्टर आशुतोष ची, अशुतोष अंगियास ची, टक्सर सकंदर साब, सकंदर जी मैं दसना चालना हां कि डक्टर आशुतोष ची, श्याद हर्याना, पंजाव यां मैं ही कह सकना कि राष्टर दे विच सब तो ज़्यादा सेमिनार करवां दे हैं, ते ए सहती गतविद है, आज दा जो विशा है, पगतबानी, पगतबानी बारे डक्ट साब ने गल किती की पगता दा जड़ा एक विचार, विचार की सी, या नो दी विचारतारा की सी, दुझा मैं उन्हादे समाजिक तार में सब्वे अचारक अते नैतिक रूप वेचे जड़ा उन्हादा कई ओस से लेक विचार, जाता पो, पेदा एक अतर्म है रिकता जस्दानी बिचार, विचार, विचा स संपर्दानी नाल समफनित एंदे बिचार, विचार, था जो झारव जाम हमादे से था उन्हाल अंतिक, विचा। आपना पिपा पगत रामानूज पगत से न पगत रामानाद। जी पिखन जी जलन यां खास्त ओरते अपां गाल कर सकने यां पगतर विदास जी जिनना जिनना नू बड़े सतकार देनाल जे कोई आज गुरुगरांज साहिवनुचा हिंदू से एक मुसल्मान नमस्कार करदा है किसे विचारता रहनों नमस्कार करदा है ते इनना पक्तान होते प्रसिद्ध है उत्थे इनना ने उस टैम जड़ी राग बदता है या टकनीक सी या जड़ी ओधी वी समझ रख देहन मैं ड़क सावनों एवी गुजारिश करांगा कि ओधे बारे वी जे थोड़ी गल किती जाए ते ओवर दियाएगी इस तो बाद सेम मैं ड़क साव जी ओधे बारे बारे गल कर सकते हैं तो बात चलिए सदेनाल होर भी दी वान जुड़े हन दो दो मेंटली मैं उन्ना उन्ना वी गुजारिश करांगा कि बाद देवेच मैं ड़क्टर चास्तोरते ड़क्टर दलजीत जी नूँँद गुरिंदर जी नूँद तीलकराज ज प्रिंसिपल से थोड़े बिजी सान उन्हाने खोड उचान्दे सान किये जोडन कि तोड़ा जा कॉलेज दीकत भी दिया जना कोई मेटिंग एक कोई काल्च्राल दी उदेना जुड़े हो एं ते उन्हां वजोंवी दक साब्धा स्वाकत है कालेज़ी मनेजमट वनलोवी कंदर जी डाक साब जी बहुत तानवात वाड़ा तुसी त्वारफ क्राया महत्यपूर्ण गाल यह के तुसी पागतवानी बारे जड़ी चर्चा उक प्रवाण खातर एक मौका बक्षया मैंनु तड़ा सारे अदा शुक्र गया रहा है तडिमान योग प्रिंसीप वसा अड़ा प्रवाण गणा हुँ कर लुए तुसी अपना माइक क कर लूटार गाला है तुसंने कर लोगा दूसरी बेंत यह विए जाएद धान माइक कर लगा तो तुसे अपना माईक कर लो बांद थोड़ी असी एक तरीक के नाळ दुनियावी बंदेयां जुनिवस्टियां वेचे जा कालजां वेचे परफेसर लगे होयां तन खाहां लेके कम करनवाड़े लोकां ते असी गल कर रहे हैं तर्म ग्रंथां बारे उनना रचनावाँ वारे जिनना दे सरोकार बहुत उच्छे ने बहुत बड़े पर फिर भी साड़ी मजबूरी है किसानों गल करनी पेंदी है ओ गल जे वेखी है तब पागतवाणी दे नुक्ते तो पागतवाणी बारे पहला पही पाँत दियां गल्ला हो यह ने जेडियां महत्त पूरने बहुत जेडा पागतवाणी नो सब तो बद अदियान कीता गया ओ किता गया समाजिक नुक्ता नगात हूं ते खासकर जात वरन दा जेडा नजरी है ओस्तों सब तो बद अदियान होया है खासकर पिजाब दे विच ओद अदियान बद मकबूल है दूसरा दार्शनिक नुक्ते तों कई गल्ला हुन याने फ़क्त वाणी बारे तीसरा दार्शनिक वर गया पर थोड़ा वक्रा निर्गन सर्गन दे नजरी गजेतों पगत वाणी बारे काफिगञा हुन याने पगत वाणी दी कलात मकता ओदी संघीतात मकता बाथ बिश्याँ बारे इनना विच गल्ला हुन याने ये तो हाड़ेनाड तो आनो पहले बुलारा सहभान ने दास से ही दित्ता सी देवना ने अपनी एक जड़ी पीपीटी राही तो हाड़ेनाड ये सांजावी कार लेया सी के 15 फग्त सहभाने श्री गुरु ग्रांथ सहभेच पंदरा दे विच्चों सावतों बाद बानी फग एंद्धी वेचे थीसरे नमबर ते पलत नाम दे घो तlic घ्रवधास ओस न बाद जिभेंगे पहल्त तन्ना ने पारमानाड जी प्लत टन्ना जी थे चार सावट ने पलत बेणीदे रिखन दो ने पर मानांद पीपाookyशी घुराद एक थे और सावधन ने टब आस ग्प्र ते पहली गाला अपन Welcome छेड़ी विचारन वारी झзд you भी दे विच बाइन अपने आप सम्भावज कोई गत्रेडीज पहला कोई। वो एह है कि गुरु ग्रांत सहवदा जेडा मूल फल्स होंदे जमाने वीच असी कड़ के लेके आउने हैं वो अनक्लीवजिब बनदा है जड़ा दूसरे यानूं दूसरे यान दी होंद नूं सालम सबूते रूप विच शामल करदा है अपने नाल जोड के रख यह जड़ी पाक्त सहभान दी गुरवणी में देविच हास्री है गुरु गरांथ सहभा देविच हाज्री है उना दीवानी दिवानी वी वनीए गुरु सधब कि बानी वह व हास्री एक अन्क्लिवजव अप्रोच है जड़ी वो साड़े सामने रख दिया अगा उधी ब्याख्या करके असी जीवन शैली क्या करनी है वो बक्री गाला है पार उधी स्ट्रक्चर ही अपने आप दे विच एक इस तरह दिया है कि स्री गुरु ग्रांत सहव दी जड़ी कर देए बहुत ही वहां जरू करदेगं कि पाग्त सह्वान कोष हिंदू सान थे कुछ पाम मुसल्मान सान थे मत corruptedशी गरुंण तरह मत तर्मदे नुक्ते थे दो रा լंडे ने एक सांस था तर्म दा जी दे विच अपनी पिछान हों दिया एक ओ तर्म जेड़ा तर्म साड़ा सारें दा सांग जा ता जगो असी पागत सहवान नूँ पागत बाणी नूँ बिचर दी वेख देया ता उथे साननू नखेडा करना ओखा हो जान दा अभी केड़ा पागत हिंदुगा ते केड़ा पागत मुसलमाना ए नखेडा पागत बाणी दे विच नहीं होंदा ये साड़ी मजबूरी हो जान दिया कि असी बाहर बैठे कि मैं सिखां मालो कोई दूजा हिंदू हो सागदा कोई तीजा मुसलमान हो सागदा असी एस तरह ने नखेड़ेया दे विच साड़ी मजबूरी हो जान दिया जा असी पह जानने आ कई वरी साड़ी दिखते है अभी असी चीज़ा नू नखेड के सामझना होंदा चीज़ा नू मुकमल स्ट्रक्च्चर देवच सामझना व बखरा मार गया उनन नखेड के अडवाड करके सामझना वखरा मार गया तोकड़े कीते होए ने खेड़के सामज़ना फार्कता पाई जन्दा तो अड़ी सामझ देवेचे पर फेर वी जन्दी मुकम्मल स्ट्रक्चर देविचे सामज़ना उबाओत बड़ा मुश्कल अथे लंबिये दाईये दाकाम है जे तुसी एद्दा वेखोवी पालतवानी देवेचे जिड़ा मुख सरोका आ रहा है तुसी बिशार अखलेया विचार ना विचारते दर्शन एठीक रखेया दुसीं कई वरी बंदे विचारता अरा रख लें देने विचारता अरा सलवेच बहुत छोटा गारा हो जान्द है विचारता अरा सीमत हो जैंदधा विचारता आरा विरोध भी ह Environ ? बहुते पडीपरी विचारदे विरोध हो सकते है पर पाल पॉर्थ बार द्यांवानों बहुत पेत्री यानए बहुत कटमें पर चलो जे अपन पलठानि दे अंदर ले विचारां दे नुकतेतों ही गल करिए तब पलतवानी दा जड़ा सब तो पहला मुख सरोकार है वो है तर्म तर्म सरोकार भूल तर्म की है यह बड़ा उक्खा मसला समझाओ ना कोई कहां दा तर्म फर्ज है जड़ा पच्छम है वो कहां दा तर्म नहें देखता है कोई कहां दा भी तर्म एक अनुशाशन है यह मुश्कल कम है काफी ज्यादा जड़ा कि समझाया जावे पर जदू आसी पागतवानी देविच लेख देया तर्म मूल सरोकार है वो एक मायावी तर्जे जिंदगी है जड़ी ओधे नानों बख्री जड़ी तर्म दी तर्जे जिंदगी है वो ओधी तरिद करता है वोसनुँ अग्गे तोर दा कि जड़ा अग्टवानी दाता आर्मक सरोकार है वोधे मुख्र सरोकार दो पाग्गां वीच बंडे जा सकते ने एक तर्म दाजरा संस्थाई रूप है एक तर्म दा जड़ा असल रूप होंदा है मैं आते हिंदू वाक खां एक में लिए मैं रूख है इसलिए इसलिए मेरे दफ्तर थोड़ी डिस्टर्बिस होई जा रहा है अच्छा अगली इंगल ए है अभी मैं हुन से खां कोई दूसरा हिंदूगा ता सांस था ही रूप दे विच असी अड़वाड़ा है पर जेड़ा असल सच्छा तर महंदा वोस दे तोर ते मनुख आपस विच अड़वाड़ नहीं है कुझ भी तरती ते अड़वाड़ नहीं है यह सलीक जढ़ी पालएंäter हो जदो रुखानियत दे कंसर्ज दिया जदो नाम दे दे कंसर्ज दिया जदो बानी दे कंसर्ज दिया है तक ओपार एडेंटिटीज है उप पचंशाना तो अँपार है उथे की है, उथे केड़े कंसर्न है, उथे जविन तुसी पगत रवदास्ता देखो, उथे एक में कता है, जड़ी जड़ा प्रमात्मा ओदे नाल, वो किया तोही मोही मोही तोही अन्तर कैसा, होना एक अल्ला जड़ी, एक पगत नामदेव, पगत कबीर, पगत रवदास्ते बख्की सारे पगत सहवान भी कहना है, पर इदी एक बड़ी बड़ी शर्त है, वो शर्त किया कि एक अगां बार लोकानों दस्सी नहीं जा सकता है, जड़ा पलत सहवान देविश जड़ा तर्म दा असल तत्त है, जीने तर्म पूरा पाले आ, ते ओ तर्म बाहर किसे नू दस्सेया नहीं जा सकता, बाहर असीं की कुछ दस सकते हैं, ओधियां सडियां सिमावाने, एस लई, एस गल दा सानू पहले नुक्ते तूं ख्याल कर करना चाहिदा, कि जड़ा पलत बानी वारे गल करनीयां, ता उदा मूल सरोकारा राजड़ा नंबर एक तर्म है, ओस दे किन्नेक अपक्खने, उदे विच प्रेम है, उदे विच नाम है, उदे विच मित है, उदे विच प्रंप्रा दे हवाले ने, बहुत कुछ है, ओ एस तरह दा वी जवें एक जड़ा मारवार दे विच जवें किसे बंदे नूँ पानी प्यारा है, ज़े ज़े स्तरह एक बेशवार नूँ अपना कामी प्यारा है, तो एस तरह दे दरिश्टांता नाल पलत नाम देव गल कर देने, उदे बारे जड़ा वो असल सच्चा है, अ दे वारे दस्या केवल दरिश्टांता नाही ही जा सकता। दरिश्टांतों बेना महावरे तो बेना वो गाल्स समझाई नहीं जा सकता। क्योंकि आसल वेचे तुसी नहीं किसे इनुके सदे सामने या अपना हिर्दा खोल के दखा सकते के एह की है तुसी केवल एह ही दस सकते हो के एह एह स्तरांदा है जिवे कौह कभीर गुंगे गुड़ खाया पूछे थे क्या कहिए वो एह स्तरांदा जिड़ा कंसरना मूल हैं यह ता एदे विच्चे पदार्थ क्वडी वना इटा उन्हें साण वाउप्के यरलियर बड़े पुडर तर र्हट जी owners अरा अरा भाण भूरन वेंशने अरक पल सने पदार्थक भाल्स ञेह गांते असी चीज्जा नूँ असी गुरबाणी नूँ असी पलतबाणी नूँ उसे नुखते तो डिभाइन कर देयां जेडियां सडियां वर्तमान लोडाने एक मनुखती मिजबूरी भी हुं दिया कि असी जेड़े समय वेच बैठे हुन्यां ओस समय तो तुसी मुखाते भी होना हुं जेट उटियां शाड़े सामने जेस तरह जीवन देविचे मंडी आ गई हैं साड़ीयां लाल साबाद गूएयां उधै साड़े आते साड़ी बानी दे विचे दवयत आ गई क्या दवयत आगई कि आसी बारों बदेरे बेखन नूता आर्मक लग देयां अंदर ले पास्यो साड़ा जड़ता रमदा सरोकार हो तोटदा जा रहे हैं जे तुसी मेरे कोले होर बहुत हवाले ने जी दे नाड़ अपने गल कैसा कदे हैं कि पागतवानी ने बंदे दी जड़ी दवैत है पागतकवीर कहने कहने मनुख दे विच साव तो बड़ी समस्या दूई दिया दूए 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 जेड़ा पूजा, हावन दा, नेम दा, वर्त दा, संजम दा, पखांड कार रहासी और अजदे जमाने विच भी मनोख उनना ही राद्दा है जेड़ा बारों ता आर्मका है पर अंद्रों उसनल जुड़या नहीं है एस मसले दी समस्या है या अभी एदा कोई मीटर नहीं है परखन दा, तुसी मेरा तर्म नहीं परख सागदे के मैं अंद्रों कि नागतार मुकांड ये परखे आजन्दा मनोख दे निबा आतों, मनोख दे कर्म तों, मनोख दे विहार तों क्योंकि साड़े सामने बेखन लेए इक को चीज है, जड़ी साड़े सामने विहार का है, वो मनोख दा विवहार है, वर्ताओ हुआ है, निबा है जे मनोख आपनी जिंदगी बेच उदे बेच निव जानदा है, तां फिर उसनु पूरा मनने आ जानदा है जब पाक्तकबीर केंदे ने, केंदे अज़ा सो नाव समंदर मैं क्या जानने क्या हुए, विजनी दिर तक मनोख जियोंदा ना, तां उसनु पूरा नहीं कहा जा सकता, पूरा कदों कहा जा सकता, जाता हो जीवन मुक्त हो गया, ते उसने अपनी दवाय तक खतम कर लई, उसने प्राया हाते आपने विच फर्क नहीं है, जाँ फेर वो ओदों कहा जा सकता, जब उसने अपनी जिंदगी मुकाली ते ठीक निबढ़ गई, ते अखीरते समात हो, एही जेड़े साड़े सामने, साड़े बरतमान दियां कुझ, एस तरह दियां, मुश्कलाने, जे ए वो ओनने जिदे साछ हैं, ते ओव सतार हम बारे, ओ ऐसास बारे ओ भी नहीं दशा सक दे, ते मैं तां वो जानदा भी नहीं, ये इसलिए मैं नहीं दशा सक दे, पर मैं जड़े तो फ्रूरे गला करनी आंने, कुछकर, ओ न करनी आने कि जेड़ा प्लक जा जाह सब ढ़ान यहां बीचार करद गर्ण कर दिया जाँ गयां दा जाँ बारी जीवन दा ऊ एक्स्क्लूजिव नहीं है गाव इनक्लिव यह बुदे विच्छ, दूसरे यांदी वोग बराबर है पोगित दोलु सी और शोड़ा है। कर नियाने को महत्त पूर्ण एने के भतकवीरीदे सम्काल देविच जिड़ा घनता वरतारा है सारे पक्तवीरीदू सम्काल देविच जो रही है ् घनता वरतारा चल रहे है यू जो ठेस वेले घनतार विच who are तर्म देगान दावा कर रहे थे जह जो क ग्रंथानु जानन्दा दावा कर रहे हैं वो पुजारी ने जहां वो योगी ने जहां वो काजी ने इतन बूल पैटरन ने वो इस विड़े दी थाप दी ज़े ते जदो आसी उन्हा वरे बेख देया तब आज़त सहबान तब पहला स्वाल है ओहो बेद बारे है तब ओ की है बेद बारे ओ ये नहीं है भी बेद चूटा है ओ ये है क्या पढ़िये क्या गुनिये क्या बेद प्रान ना सुनिये जेडे बंदे बेद प्रान सुन रहे ने जेडे उनु गुण रहे ने उनु गुड रहे ने उन्न जान रहे ने पड़े सुने क्या होई जो सहज ना मिले है सुई ते उठे किया है कि जेडा मनुख है ते गुरु गरांथ साब साड़े कोड़े है बेद ने एथे, एथे कुरान है, एथे अन्जील है, तौरेत है, जबूर है, सारे तर्म गरांथ ने उस्तों बिना साथे कोड़े पदार्थक जीवन दे बहुत ग्रंथने। उन्हानु पढ़न बाले काऊना? वो मनोख ने पढ़न बाले। जड़े मनोख ने उन्हानु पढ़ना है ता वो मनोख दी सीमा क्या है? एक ता तो आड़े सामने एही तो आड़े प्रोफेसर सहवान ने जड़े चार नुफ्ते रखे सी ना के उदा अधकारी कौन हो? उदा बिशा की हो? सबंद की हो? उदा मनोर्थ की हो? यह थे एक गलत ना एवी अधकारी तब दी गल भी दुन्या भी है क्योंकि असी जदों किसे गरंथ दा अधकारी स्थाप्त कर देया ना किसे नू ज आप तो नहीं होंदे गुरुबानी दे मताबक जड़ा अधकारी या मनोख वो कोई भी बंदा अधकारी हो दा हो साकता विशर्ते के ओहो ओस गरंथ दा सतकार करदा होए यह थे एक होर बड़ी मुश्कला साड़े ना मने वो की है अभी जदों आसी आपने तार मगरंथ न यह सगाल दा बिवाद बड़ा रहा यह हिंदू आते सिख्छा विच भी रहा जदों प्राने पहले हिंदू भुदवाना ने यह स्थाप्त कीता के गुरु गरांत सहवा जड़ा ओ सारे दा सारा बेद शास्तर दे ग्यान दा दोहरा आया ते जदों सिख्छा ने ओदू ब दोहाद वह स्थाप्त कीता कि साड दा दे नर बेद शास्तर नर कोई सरोगार ही नी। फालत क Bijरवानी डेबेचे जह तोसी थी वेख्छो ता उदे वेच दो ता आर दोहारा पाई यह एक्ताव केंदने ने थे वेद כतेव इफ्तरा पाई जो दिल का फिकरना जाए दूसरे पास से हो कहने नहीं भी वेद कतेव कहो मत चूठे चूठा जो ना बिचारे ए थे ए दोवें जे इसनों तुसरी ओपरी नजरे वेखो था एक अला सानों आपको अपने आप सबीच ब्रोधी लागी है नहीं जो दिखत किया है उथे असल वेच जेड़े मनोख ने उथे पाँच करनी है जेड़े मनोख ने उथे बेद शाष्तर दी पड़त करनी है तो मनोख दी सीमा जे मनोख दा परम पड़ेया नहीं जा रहा है जेडी गाल उन्हें आपना थोड़ी दिर पहला कार रहे जी के जे मनोख ने अपना अग्यान अपना अनेरा दूर ही नहीं कर सकया तो दे सामने बेद गरंथ जा कोई भी गरंथ तार्म गरंथ पड़न दा मतलव बिलकुल ओसे तरह दा है जेवें कोई मनोख अंद्रों मैड़ा है ते बारों होती इर्थ हश्नान करेया है ये सलेई ये साड़े सामने जदो आसी पाग्तबानी दे हवाले ना देख देयां ता पाग्तबानी दे विच जेडे लोग बेद शास्तर पड़न दे दावे कर रहे सी उन्हा ब कुटा हुनों थे पाग्तकवीर मनोख नूए गह रहे हैं ना सिंबॉलीकली ओ मनोख है ना ओ किया विचा बेद की पुत्री सेमर्त पाई सांकल जेवरी ले है चलो सेमर्ती वारे पाग्तबानी दा थोड़ा बक्री तरांदा नजरिया है ना जा फिर एस्तों सवाय पाग् शाष्तर अनन्ता गीत कवितना गाव हो गए अखांट मंडल रंकार में है अनहद बेन बजाब हो गए बैरागी राम हे गुन गाव इत्थे जाता मनुख ओ होवे वित जी क्योंकि बेद गरांथ जान सारे गरांथ पढ़ असी कादे खात्र पढ़ देयां के साड़े हिर्दे विच्छ एक ओ नाम वास जावे तक गुर्वानी ता एत्थें तक केंद गिया है भी सुपने हूँ बरडायक है जह मुखनेक्स ह राम ताके पग की पाग ही वेरेतन को चाब है जेडे मनुख दे मूच ओं सुपने विच्छ भी राम निकड़ गया तो साड़े नलों बहुत हो तो मैं सारे दा सारा नेरेटिव है सारे दा सारा साड़े जीवन है ओ नाम दी पचान खत्र एना नाम तो बाद की है ओ साड़ नाम थे नाम दी पचान तिन नाम दी पचान बिना पड़े भी आ सक दिया किसे प्रिक गुर्भानि还ahl साग दिया मेर नारा साथ़ दिया तब पालत भानी दीओ यसे ते टरहा कान लिएettuे ग्रुड़े ज्यान ला किक्ष ने अさい जेड़े सारे बैदने सारे ग्रंधने तर् जीड़े ता सादे दुनियावी सरोकार ने बखरी के समद है क्योंकि अपनी पछान स्थाप्त करने हुघ दिया असी आपने देडे दिया समाज एक ता आर्मत समस्यावान मुखातिव होना हन्दा जीड़े ता आर्मत सरोकार ने वो उसनाल डारेक्ट जोड़ देने वो एक शाब्द पड़े थे भी सारी गुरुबानी सारे वेद दा मनुख नू ग्यान हो साफ़ा तर एस तरह दे जड़े सरोकार ने पगत बानी देवेच्छ कई थावां ते हान जड़े तौडे जड़े तुसी बेग सागद दूजी न दे हवाले में तो आनू दित्ते भी ने अच्छा ओस विड़ा जेड़ा शास्त्री ग्यान सी ओधे विच तेन मनुख के रां सी ते ब्रह्मन सी ते बेद सी ते देव देवता सी ना पगतवानी विच तेनना वारे अड़ो अड़त तरहां दे जड़े उनन रद्धन वाले कीŁआ भी विचार ने पिक उनना दी जड़ी हाज रिया ओडी भी परवान गिया है जिवें कोहकवीर जो ब्रहम भीचार है सो ब्रह्मान कही एत है हमारे अध्रमन केड़ा परवान है ज्टा अपने इलमत पूरा है जोगी भी वही प्रवान भी ने ते और रद भी ने रद कौन होंदा आपां भी रद हो साकते हैं वरतमान समय देश्ट क्योंकि जे मनोखनू रद करन दा अज तक दा जड़ा सब तूं कारगर मीट्र को ए जडिता आरनानू मनोख मंदा होए उसनू कहना भी तूं ओसे उत्ते पूरा नहीं म के तूंद ना दे पूरा मैंनू मेरी मांता ते अधारथ ही रद कर देना तक गुर्बानी दे वेच्च जड़ों किसे दुज्य नूं चाही हो क्या जोगी या चाही हो ब्राह्म्न चाहे कोई हो पजारिया चाहे हो श्रेवड ला ओसनु एदश्छा अपने संध्य पैटरन नहीं पूरा चाहे हो काजी या चाहे जोगी या ओधे ते रद्ध है एसलिए एक सरोकार पगतवानी दे जिडे ग्यान दा कंसर्न है ओ एद्धा दा बन दा जेड़ा दूसरे पास से पगतवानी दे ग्यान दा सरोकार एक दूसरा एह है कि फिछले काफी समय तो आसी जान देया जदों तो पाशा वग्यान पैदा हुई या दुनिया पर देविच एतारना मुख्रूप देविच उबर कही है कि मलोख दी आज तत सब तो बड़ी हो जा जड़ी वो पाशा पाशा बड़ी खोज क्यों है क्योंके बाकी सारियां चीज्जा ने जहां वरतारे ने पाशा संचार प्रवंद दूसरी गल इदे बरे ये भी है कि आज तक मनोख जे आपनी गल सब तो बेतर तरीके किसे बेदराही दास सागदा है तां ओ बोले है ओ शावद है आजऄ दे दुगा एक नियाई शावद ब्रहम तक भी है शवद गुरु तक भी अ शावद रॉद रब जेडि़ियां वैस्ट द आशनिक प्रमप्रावने पतार्थं को प्रमप्रावनि ने ब्रहम उन हो इंगां हो आण नहीं नहीं मन दिए जिनियां कताबबां पाशा वारे छाप रहियां ने ताँ ओ कताबबां दी तदाद पॉलिटेक्स वारे छापन वारे छापन वारीयां कताबबानानों जयादा है। जदों अर्बबालया ने इरान देउत्ते हमला कीता ता उधों उन्हाने इरान दी पाशा दा खातमा कीता ते होड़ी होडी उथे जड़ी लिप्तिया ओभी अर्बी लगू कर देए। ग्यान दा वाहा काई जड़ी ओ पाशा है। तोंकि ग्यान ता मनुख दा पाशा तो भी परे है ना। जड़ा सिंता अर्मक ग्यान कहने है। जड़ा सारा ग्यान वबंजा अखरां विच्छा पर जड़ा सच्चा ग्यान वबंजा विच्छ भी नहीं होड़ा। एसली गुरुनानक साब भी कई था ही केंदेने केंदे भी ओ दस्या नहीं जा साकदा। ज़े को खाए काखन पाहे हो जाना है जिती हम ओही खाए। तो क्या नहीं जा साकदा। पर फिर भी जे असी वेखी है ता दुनिया दे विचे जड़ा मनुख दा मेन कंसर्न है अज ता ओहो पाशा दा। जड़ा बिरतांत है जड़ा परचार है नेरेटेव है वो सारा पाशा राही ही सरजय जाता। जड़े मनुख ने मनुख दे जड़ा सारा सी कनून दा राज कहने या तक कनून भी एक पाशाई ब्रकांत ने पाशाई सनेहे ने पाशा रही सनेहा मिलगा है कि तो जड़े कार तो खब्ब्रणाब ह 내가 नला पaiseruras रही Сनेहा मिल इन लट इय । इस तरीके तो आड़े सामने जड़ी ए भुख गाल में तो अनुग ए ताँ थोड़ा समाल आया के पाशास आड़े मलोक देवेच मलोकी बरतारेयां विचे सब तो केंद्री शै बन दीया ते एसी तिहासक प्रसंगा देवेच प्रबचना देवेच पढ़ देयां के संस्क्रित जड़ी ओस दी चड़े एक काफी वड़ा हिंदोस्तान देवेच लोक सान ओनना बारे पबंधी सी उनना थे संस्क्रित नू पढ़ंते जां सूननते पाग्तस हावान ने इनना ने पाशा विच बरतांत सरजे पहली काल दूसरी काल उनना ने अखरदी महांता दसी ड़त कुबीर केंद्रे केंदे कुबीर पर बाते तारेक इस है एक हिसाई सरीर ए दो ए अक्षर नाख हिसाई सो गह रहे ओ कबीर दो अक्षर उ राम तो कहने ना अराम अर्सिताउनों तुनी तुनी दे तोर पे नशेड़ा करे रहके उपिर तनी तुनी आमना लिए पर चलो अक्षर वजों वो दो ए ने मतलब की महत्तपूर्न है वो अक्खर महत्तपूर्न है जहां फिर एक थांद हो कहने ने कबीर संसा दूर कर कागद दे बहाए बावन अक्खर सोद के हर चर्णी चितलाए विजड़ा कागज लिख्या होयाता है ए बहादे दूँ कादे नडचितला तू बबंजया अक्खरानू सोद के हरी चर्णा नडचितलाए एदा मतलब जेड़े यसी कागज लिखे होए ने होन मानलो मैं कागज दे पे कूर लेख दे माँ मेरी कताब जड़िया तो अनुहुने सजणन ददस या नरबैर सिंग और आने क्यों मैं कताब लिखिया हो सकता भी हो सारे चूट होगे पर उदे विच लिखे होए जड़े अक्खर ने ना गुर्मखी दे ओ थोड़ों चूट थे ने अक्खर के ना महत्तपूर ना अक्खर ना खुरन वाड़ा है ना पलीत होन वाड़ा है दूसरा एक अंसरन बनदा है इदे विचे तीसरा जहा बोलता है अच्छर आवा जहा बोलता है मानना रहावा विजे थे बोल नहीं है उथे माननी रहा था था पखतरवदास भी यही कहने हॉँ वो कहने भी नाना ख्यान बेध बेध नाना ख्यान पुरान बेध बेध चॉमतीस अक्हर 1999 ए नाना ख्यान पुरान बेध24 अक्हर आता है चाहे है शाश्तरदा गणrah उ प्रिश यह चाहे शाध्ड़ेगल श्रीग्रु ग्रांथ नेSON पर अखर ओ भी है जड़ा खुर्दा नहीं है पागतबानी दे विच जदो मैंनू इद्धा लग गया के ओहो पाशा दा जड़ा सरोकार है क्योंको मैं खास करके जे मैं तरमदा वजयारती हुंदा हो सकता मैं इस तरह ना सोचता पर मैं है पंजाबी दासी है ना एक अल मैंनू थोड़ी बदेरे महत्ते पूरन लगी के जेड़ी पाशा है पाशा नू इनना ज्यादा केंदर विच स्थाफ्त कीता है ते एसे करके जीदा अखर दे उत्ते काव जया है जीदा अखर नाल में सरोकार है वो ही असल विच अजाद है क्योंकि जेड़ा मनुख दा ब्रतांत करता है उत्ति दस्थन वारे तों खोटा है एसले जीदा पाशा ब महत्ता वारे जे आपणी बूली ती महत्ता वारे एई हिंदी शीदी शुख दा। पुआपभी वाघयाद लिखा,िकंशधान, महांतेल, लिखा Congressman हरुभिड़ diffy आ आ भेल्य हर्याइन वाघयान वाढुरिदी राजस्थान वीश् assess aneada यह उल्य कि łु महात्द पूर्ने जिन्नाय के मनुखभी तर्म मनोखतार मनाल जुड़या तहां ही रह सकता है जे वो आपने अक्खर नूँ आपने शावद नूँ पशानूँगा तो उसनाल जुड़या रहुगा हिंदोस्तानी प्रमपरा देविचे के संक्ट बापर या बहुत बड़ा हां जदों के बारों हम्लाल आवरा आया वोसने जेटी शावदानी रिप्लेस्मेंट दा एक बड़ा एक बड़ा बरतारा चलाहा वो शावदानी रिप्लेस्मेंट है जेडी जड़ा शाब्दान था था वदल देन बाड़ा बरता रहा है तो उसने तो हड़े तो बहुत कोछ खोल है हूंदा है पंजाबी देवेचे मुश्कल आई हुई है हमें पंजाब देवेच रहना जे आसी बच्चे आनूं गुरबानी पड़ाई ये जेवे मादो पागत नाम देव दी शाब्दे तो उनादयगा एक शाब्दा है सिल लग आउखिण बुरबानी शब्दावली परवन्द है ये शुर्ष हों stri Episode अधे याद निया जिया उनु मैं एक अधना पैंदा टाहनु टावदनु पड़ा उन खटर अद्धा कांटा अधन पैंदा उधा पिछोकर भी कोभजा चीज की अधना कॉभजा उनका ही किया फिछे पर संग की अधनी की यह आशादा ब्रतान था जड़ा वो साड़े सामने एक बड़ा है तो जड़ा हुन साड़े बरतमान दावी सरोकार बनदा तीसरा जड़ा एक महत्त पूर्न कंसर्न है पागतवानी जड़ा मैं वोड़ वे चहे करी थी के असी पागत सहवान नूं कदे हिंदू कहले निया मुसल्मान के लिए यह पागतवानी देविच की कंसर्न वानदा था पागतवीर केंद ने जोगी कहे जोग पाल मीठा आवर ना दूजा पाई रूंदत मुंदत एक के सब्दी एक है सिद्पाई इथे न हो सारे बंदयां दे जड़े आपको अपना वालनू खिचन दा वर अन्दो यह थे न भींड़ करे जोग यह इंदू इसनी सारे बंदया ना आ लिया मुस्लमान इन एक सार्यां थे लिए यह एक एंपीरियल पाहुंच है मनुख्अ वारे यह भी मनुख्ऊ दे एक विकार था है जो किसे मनुख्थ नू इतना लगदा है मेरा विचार रही दुनिया विचा सावतौं उच्चे मैं ही बेशिव गुरू हाँ जो मैं ही असल विच जेड़ा कुछ मैं मान रहां जान चेड़ी तरजे जिंदगी ते मैं तो रहे हैं, ओ ही असल विच्छा है, यह भी अपने आप दे विच अदा आर्मक गाला है, यह ता आर्मक गाल नहीं है, चाहे तुसी तक के नारा लोकानू अमरत शकाओं दे फिर होता तुद आनू सिखनी क्या जा सकता गुरबाणी दे नुक्ता नगा तुद एसे तरहां खोरा तर मावारे भी एही गाल लगू हुं दिया, यहाल मैं तो आनू सिख वारे तां कह रहे हैं क्योंकि चल मैं खोद सिख आँ, दूज्जे ते दोश्लोन आणों पहला, आपने ते दोश्लोना चाहिदा, यह सलही जड़ा साड़ दोश्लोन आपने यह बिर्तात सी तो उदे विच बहुत ज्यादा सक्ती सी पल्त सहवान दे गड़े, तो पल्त सहवान फिर की कर देने एदे बारे, कि यह पल्त सहवान उनना पैटना दे विच फिटता हूं देने, एक पल्त कबीर दा शाब्द, तो कैक, ओ कैंदे जोगी गो रख गो रख करे, हिंदू राम नाम उचरे, मुसलमान का एक खुदाए कबीर का स्वामी रहे आसमाए होना जदो असी तार्म सांस्थावाँ बारे वेक देना, तार्म सांस्थाई रूप दे विच तार्मादी पहुँच एक्सक्लियूजिव हो जान दिया अक्सक्लियूजिव के वे हुँदिया सांस्थाई रूप विच मैं सांस्थाई ये इस करके कहना के आसी मंदर अते गुर्दवारे अते मसीत दे विच फरक कर देया हना असी जान्दे भी नहीं दूजियां था वांदे वो किया है क्योंकि ओह सांस्था ही रूप है पर जेड़ा मनोख तर्म सांस्था तो उत्ते उठ्था होया ब्राहम तक पहुंचया होया, राब तक पहुंचया होया हो साख़दा भी उदे ले योग अला उस तरांदियां ना होन ये साड़े सामने एक बड़ी बड़ी मुश्कला तब अज़त कबीर अपने आपने की कह रहे है ओ कहने कबीर का स्वामी रहया समाई ओ एदा भी नहीं कह रहे है भी मैं एदे तों बख्खा भी मैं हिंदू नाणों बख्खा में, जोगी नाणों बख्खा में, मुसल्मान नाणों बख्खा में ओ कह रहने भी कबीर का स्वामी रहया समाई ते ओ सारे किते समाया हुए असल बेच जड़ा तरम है ओ एदा ही समाया हुए जेतारमदा आपने एक नसरन ना समझी ना तोड़ी जही एक होर गलत वादेनल संजी करदा हुआ है ओई है यह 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 पगत नाम देपानी वेच ना एक बड़ा बड़ा शावदा है अकार वजों ओहो ने विरतांत के शावदा है वेच पाग वहाद सुल्तान पूछे सुनवे नामा देखो राम तुमारे कमा तो आनुस आपकी जी कहानिया सुनागे ना पागतनाम देव नूँ सुल्तान भड़के लेजन दा वो कहनदेवी जे तू तर मिया ता अब मरी हुई गववाए जियोंदी कर दे जे तू जियोंदी कर देगा ता सी मन लवागे के तू तर म बड़ा है नहीं फिर असी नहीं मन दे तने पागतनाम देव केंदेवी मैंता जियोंदी कर नहीं सकता एक अधा केंदे प्रमात्मा ही कर सकता ता केंदेवी फिर थोड़ी देर वाद की हुंदा उत्थे जेड़ा पगवान भी शुनुआ ओहो आपने गरड चड़े गोवेंद आयला ते गरड़े उत्ते चड़के ओह पागतनाम देव फिर की हुनुआ केंदेवी इस पतिया का इह परबान साच सील चल हो सुल्तान सुल्तान दा अपना असल फार्ज की है के ओह सच अते सीलते चल दा होए ओह केंदेवी मेरा मतलब ए नहीं भी तेरी सुल्तान नी आओ परट देवाम है मेरा मतलब मेरा मूल सरोकार ए है कि तू जेड़ा तेरा सल्तान तब है तेरी सल्तान तब है उदे विचे सच होवे जेड़ा जे राजे दा करदार सच अते सील नहीं ता परजा दा करदार सच अते सील होना बहुत मुश्कल है क्योंकि पर्जा दे वेच्चे सारे मनोख पूरे नहीं हुंदे, पर्जा आम हुंदी है, जे असी पर्जा नूँ पतलो राज दे उत्ते सुल्तान बैठ गया ते सुल्तान बैठ के कहे भी तुसी सारे नूँ मुसलमान बना लगो, तो की है वो तर्म अडेंटिटी बजुआ जेसनों पलत्बनी रद कर लिए, चाहे हो हिंदू है, वर्तमान समय बेच है, चाहे हो सिख है, चाहे कोई है, तो जड़ा सुल्तान है, जड़ा राजा है, और राजे दा किरदार रद्दन जोग है, जदो राजे तर्म नूँ इद्धा अपने हिताली पगताउं देने, त अग्षबंदी प्रम्परा ने पहुत कट्ड़ता सखाई इसलाम नूँ तरम प्रबरतन ली प्रेर्थ कीता साड़े गुरु सहवान पाध्षा नौवें पाध्षा दी शहीदियों से गलवेच होई ते साहिवजाद्यां दी शहीदियों जे ओ कट्ड़ता उदे विच की है क्योंके ओ थे न जड़ी हकूमत है ओ तरमधी आइडेंटिटी नूँ अपने निजी स्वार्थां ली बरत लिया यह अज भी बरते आ जा रहे है जेडिके एस तरह ने कंसार्न होंदे ने ओ हो ना मतलब आइडेंटिटी जी तो बार होंदे ने ओ संकालपगात होंदे ने ओ कालगात नहीं होंदे संकालपगात रूप देविच तुसी ओस गलनू चाहे दुनिया ते कोई भी राजा अपने लोकां दी तरमपिछान नू अपने स्वार्था नहीं बरतना चाहे तां ओ ओड़ाई वड़ागना हुँ जेडा असी पच्छमी दर्शन तो हारे आ ना पच्छमी दर्शन देव मौहावरा उस थाफ्त करी रख्या कि जड़ा तरम है ओ लोकानू सुलाओं दै तरम ओपिआज कर दै तरम अफीम है लोकान ली तरम अफीम क्यों है जे तरम दा संस्थाई रूप येस तरह किसे हुकूमत ली वरते आ जावे किसे पच्छान दी कार्ट करन ली वरते आ तब पाग्तबाणी एस तरह दा जेड़ा सरोकार है उसनों पाग्तबाणी रद कर दिया। एसे तरह मतलब पाग्तबाणी अपने जड़े दुनियावी तारमक सरोकारानों और भी तरह न खेड़े कर दिया। पाग्तबाणी अपने आपनों पहले तारमक पिछाना दे अंदर बज्जे होए मनुखा नाड़ों, बज्जे होए दर्शना नाड़ों, बज्जे होए शास्त्रा नाड़ों नखेड दिया। पाग्त नामदेव परवान है, पाग्त त्रूहू परवान है। श्री रामचंदर जी जड़े जीवन गरतात ने, उन्हा दे विच्चों जदो उन्हान पीलनी वेर्च काउंदी आए, जहां जदों ओहों अहल्यानू मुक्त करदे ने, उन्हां दी परवानगी है पाग्तबाणी दे वेच्च जहां पाग्वान क्रिशन दा, दुरोपदी दा नंगेज टकना है, दुरोपदी दी लाज रखना है, जहां सुदाम में नार जड़ा होना दा गरीबी अड़ा प्यार है, उप्रवान है पाग्तबाणी दे लिच्च, पर बहुत कुछ ऐसा है जड़ा रद है। इसलिए पाग्तबाणी बहुत निखडवें रूप दे विच्च बहुत स्पष्ट रूप दे विच्च नरोलतर मते चल दिया, ओहो संकल्पगत रूप विच्च चल दिया ते ओह किसे एक पछान नार जुड़के एद्दा, मतलब पाणी नूँ खड़ाउं दी नी है, ओ वेंदे द्रिया पांगूं, वेंदे पानी पांगूं चल रही है, बस दोख दलनाई मैं तो अड़न होर करांगा, अपना समावी नेड़ी हूँ, अच्छा, एक गल पक्तबाणी विच्च हो एक होर सुम नुबर के सामने होंगी है, क्योंकि मनोख आसी मनोख करके जड़ी होनदा एऊ-ट़ पदार्थक है, क्योंकि सदा-पंजपूत के स्रीर है, आएस स्रीर दे विच्च जयों रहे हैं, आएस स्रीर दे विच्च इन्हें जूठा भी होना है, एते मेल भी पहनिए यहां, एसलिए जो कुछ पदार्थ दे विच्च आ गया, ता ओस नों तुसी सुच्चा नहीं कर साथ जद के तरंप्रंप्रावांदे वेच बाहरा बारी सुच्चमता ते जोर दित्ता जानदा यह थे एक बड़ा बड़ा संकट पया हुआ है यह उन सिखांच भी मसला फसे हुआ है बारतमान समय वेच कि सुच की है तर्ण सिखां वेचे कोश लो के ऐस तरह दे भी इतराज कर देने के तुसी गुर्दवरा साब हाथ तो के जाननू कह रहे हो तो तुसी हाथ ता तो लेने हो पर जड़ा रपईया थोड़े हाथ वेच फड़या हुआ हो पता नहीं किसे बीडी पीनाड़े हत्थ है पर जड़ों तरक जेड़ी चीज ते तरक लागू किता जा रहे है जे उसने ओधा असल तत्त खतम कर देता ओ तरक दा कोई मतलवी क्योंकि जे तुसी केले नूदे लाग जाओ ना केले दे अंदर लाजेडा असल तत्त है उदे पिछे कुछ नी बचूगा ता तरक दी ह हूंद है तरमदे वेचे दुजैली, सेकंडरी हूंद है तरक दी क्योंकि जे तरमदे वेचे तरक नूँ प्रैमरी लाया तुसी ता उथे कुछ नी दस्या जा सागदा तरमदे वेचे अल्टीमेट रहस है जिसनु रहस वाद कहा जंदा अधे आतम है जेड़ा ओ रहस है अधे निजा सागदा उता पागतवानी आप कह रही है यो दस्या नहीं जा सागदा कोहकबीर गूंगे गुढखाया है ना इसली जड़ी पदार्त वारे मनूखने का समझ बनावनी है वो की समझ बनावनी है कि ऑसने जूट की है सुच्च की है वोदे वारे कुछ मांता नोनियाने जिए मालोक पालतिनाम देव कहने ने अपने पालतरवदास पा दूद ता बच्रे थनों बिटारे ओ फूल पावर जलमीन बगारे ओना जदों कोई एदान यसी तारना स्थाप्त कर देयाना कि कोई जूठाडा बंदा गुर्द्वरा साव नहीं आ सकता को जूठा जान ओस मौके दी जूठ सुच दी था थे असी बंद्यान नूँ जान उन्ना दियां कोला नू जूठे कर दने असी काई दने भी एक अपवित्तर है ते जदों असी पदार्थ बारे एपहुच अपनाओने या भी आ चीज अपवित्तर है ता फेर मनुख दे सामने संकता ह जे मेतों भी कोई बाड़ा हल नी होया पर मैं इस नाल जूज रहा हो साख़ा भी आओनाओने समय विच मैं एदे वरे कोई गल कार सखां क्योंकि साड़े बार्तमान विच सिखी दे विच ए बड़ा मसला फास गया के पदार्थ दे विच्च पदार्थ दे नाल मनुख दी पहुंच की होगे खान वरे पहुंच की होगे बोलन वरे की होगे पवित्तरता की हुंदि या ऐस तरह निया जड़ी है मुश्कलाने वो साड़े सामने आ गया ङां ते जे कदों किसे वीड़े आईया न उदे बारे तो हाड़ देनल कर दे फिर मौका जड़ा सांजा कर वो है मनुख वारे ते मनुख है जड़ा मनुख दे विच दोगें सरोकारने मनुख पशू भी है ते मनुख रब भी है जड़ा मनुख दे मरजान तो बाद पशू दे नाड़ों भी माड़ी है पशू दे नाड़ों भी कट कीमत रख दिया पर दूज़े पासे जड़ा मनुख है मतलब ब्रह्म ग्यान नियां जड़ा ओ आप परमेश सर्वी है ये फासला क्यों है ये फासला मनुख दे विच है जवे होना पागतवानी विच ना मनुख दी हॉम में वारे बहुत कंसारने एक पागत नाम पागतवीर दा शाव दावास होना जड़ों मनुखी सभा आवा करता है माया गई ताव रोबन लगता है मान बाच चे क्रामरास कसे लो बाना बेंस गया जाए कहूं समानी मनुख दा सभा आपने बरतमान देवेच ना स्वाद केंद्रत आपनी हॉम्मेन वग्गे रखन दा कोई दूजा मनुख मनुख दी गल काट देवे था अगले नू खुंदक चड़ जान दिया इसाड़े ना पंजाब दी देवेचे एक परत्री हरी वारे एक प्रोफेसर साव ने अनवाद कीता है उनने परत्री हरी दी एक एक छोटी जी कावता है उदा अनवाद पंजाब दी रूफ पेच मैं सुनू होना ओ केंदे भी जेड़ा मनुख मनोख नू देख के लिए दराई जड़ी बनसपति आज़े पशू है ओवी डार जान देने के जे एदे होत्ते कावजा ना होवे काबुना होगे ता मनोख सारी बंसपती हाजवे यह देखो तुसी किन्ने साल पहल नाम पर थ्रीहरी ने क्या हो यह हूं है क्यों कि मनोख दी जदों विर्थी तरमतों टोटके लाल सा विच जान दी आ ना वो सारी इकालोजी ता नुकसान कर दा ता जेड़ी पदार थक पच अच्मी फल्सफा जेड़ा साड़ेते स्थापत हो रहे हा तो उसी एककल याद रखे हो असी अजे हिंदोस्तान दे वेचे सेख भी मुसलमान भी हिंदू भी असी आपसे वेच आपके रहे हा चाड़े आपसी सवांदत नापूर्ब ही रहे ने पर होन तो हाड़े सामने एक पड़ी बड़ी मुश्कल आ रही है सारेया सामने बिच्चे मेरे सामने के पच्छम दा जेड़ा फल्सफा जेड़ा दर्शन जेस कदरे मनोख दे उते पारू हुई जा रहे हा उस दे खातर जे असी इकठे होके नहीं लड़ांगे तम फेर सनु इकल्यां कल्यानू खत्म क क्योंकर ओसने मनोख दे ओस वाधी मानता स्थापत कर देती जड़ा सब्सक्राइब मनोख दा बेस रहा है मनोख दो बद चीज्जां दा लाल जावाँ दा चाह ना ओस बारे कि तुसे बेको आप अले एस तरह दे मनोख दी मानता नहीं कर दी है तरह अलतर वाणी जेड़ा बंदा मतलो रासकास दे विच लुबया होया है उदी थान ही दिन्दी ते मनोख दे हंकार नू रद कर दिया ता एस लई अज दे मनोख दी जे काड़त कर दिया जे मनोख नू प्रेरना भी देनिया ता एदे खतर एस मतलो मनोख नू दिशा नरदेश की होगे बारतमान मनोख जीवन जाच की होगे ते एस वारे ही कल एको विशे ते किन्ने सैमिनार हो सकते ने जड़े क्राउने भी चाहिए देने जिस वारे असी थोड़ा एक ह्याल रखी है कि असी एक दूज्जयां थे थोड़े तब बेजां बलेम लाउन नाड़ों जतना करिए कि जित थे साथिया सान्जा डवेलप धो साख दिया ने जिस नोके थे जिस था रमक स्थान थे सांजा कर सक देयां तो निए जरीजर गुरू गरांत सहव देने जड़िये तो मनोखली सेद कि ए कि जड़ा पदार्थक दर्शन होन बरतमान वेच चाहे मंडीडा वरतारा उदे रही आ रहे है जह किसे भी रूप दे वेचा रहे है तो जिनना हिंदोस्तान खात्र हिंदोस्तान दी प्रंपरा खात्र एथ तों संस्क्रीत ही कहने वंजनों तुसी सभ्याचार खात्र एथ हो अज तक इतिहास देवेच बहुत जुल्म सहे हैं ना असी बेखने हैं दोस्तांदी संस्कृती ते किन्ने जुल्म हुए पर जेड़ा साधे सामने और वाड़े समय वेच हुण वाड़ा जुल्म है उस नाहर जे असी उन्हों मुखातेवे होना जानू टक करना है तांसी असी नवे सिर्यों खोलन दे जतन करिये बहुत चंगा हो जावेगा नहीं फिर मनुख ऐस तरह दा हो जावेगा जब पका अतनाम देव कहने ते सिंग पोजन जो नार मानने जो नार जानने ऐसे ही थग देव खानने जेड़े मनुख जो लमदा पो जन खान देने वो ठाक होने ते एसलिए नहीं साड़े कोड़े जो लमदे पो जन वाड़े जड़े लोक ने वो स्थाप्त हो जानेंगे बेंती ये है के पगतवानी का कंसर्न एड़ा लंबा चौड़ा थे खुला इना ब्यापक है पगतवानी थी इकली कला तमकता थे ऊदी सिंगीता तमकता थे किन्यां गलाँ हो सक्थजिया ने उधे चंद लंक कर बोली मुहावरे थे किन्यां गलाँ हो सक्थजिया ने दर्शन थे विचार थे अंत कोई नहीं जिन्ना कुछ भी करें जा सकता इदे बारे असी लगा था रख किन नहीं लोक राड़के लगे रही है तावी साड़े तो यह था नहीं पाया जाना मैं तो हड़े सामने जिन्या कि गल्दा रखियाने यह मैं अपनिया सीमावां साहे तो उननों परवान करना ते कोई तो हड़ा सुझा आ होवे तो जरूर मैं उदा सतकार करांगा यह नहीं अक बेंतिया ने मेरिया फटे परवान करें हो सारे आदा बहुत बहुत शुक्र दक्साब जीवन दा असली रहस या जीवन दा असली सच आत्मिक जीवने जे बंदा बाहरी रूप दे वेच एक पेख नू एक तरम नू तरन करे पर आत्मिक रूप दे वेच करोध दया तो दूर रहे या अपना किरदार जड़ा जुलम वाला रखे ते ओ तरम या तरमिक कैन दा हकदार नहीं है ते नाल ही जड़ियां आत्मिक जीवन दा जड़ा द्वान दे उन्नू किमे पगतबाणी ने खतम कीता नाल ही पखांडवाद या पेख बाद तरम दे वेच किरिया या तरम दे वेच कोई अनुशंठान नू असी ओ नहीं कह सकती क्योंकि गुरु गरंच साहब दे वेच भी जैसी वेख खिये थे ओ दे वेच भी कड़ी बाणी केस्टेम पड़ दीए ओवी ते एस किरिया वेच निकल दीए कहनदा मतलब एक विशेश प्रंपरा वेच ही गुरु साहब दा प्रकाश हुनदा है उन्हों असी पखांड नहीं कह सकती पर जे कुई बंदा आत्मिक रूप दे वेच ओर होए तो बाहरी रूप दे वेच तार्मिक अपने आमनों प्रदसित करे या तरम दा उदे दार मन्ने या तरम दा व्यक्ख्यकार अपने अपने अपनों समझे पर आत्मिक तोरते ओ बड़ा नीमा होए चोटी सोचदा पूल ने जाप साच ताप ओ ना होए या मनुकता वड़ा संकलप होदे अंदरो मर्जे उन्वसी तार्मिक नहीं मान सकते डक्साव ने पाकतबानी दे हवाल लेयां देनाल बड़े वधियात रिक्के देनाल अते बड़िया नमिया गल्ला जिनना बड़े असीवी अन्जा नहीं मनुकता दी होंद मर्दी जा रही है परम तरम दा जड़ा गल्त पक्थे हो हाईवी हो रहा है जड़ा कि मनुक नू मनुक तो तोड़ रहा है चैया उन्व अपनी पचान नूवडादसना तो जड़ि पचान नूँ छोटा समयना एह हरे एक तरम्दा मसला हो चुक्य नूँ खत्म करना यह इनू की में खत्म किता जा सकता है यहां पागतबाणी एदा की में दिशा निर्देश दिन दिये यह संदेश दिन दिये जहां अधे प्लस पे देवेच एची जा कि में केंदरीत ने उनू बड़े वधियत रिके ना डाक साव ने रख्या मैं गुज तो पिलना इना दे कोलेज दे विच्च एस वरी यूथ फैस्टीवल है ते मैडम ओदे डीन ने कहनते सी कि थोड़ा मैं विच्च बीजी भी हो सकती है क्योंकि यहना मीटिंग रख्यों इसी ते नाल ही मैं रख्र आशू तो शी नू गुजारिश कर दा हां कि अपनी कि पगत्वानिच जिस्ता श्रभ्णा दा प्रियोग किता गया है उसनू सम्झानले थानू थोड़ी खास मेनक करन दी लोड है जड़े निर्भचन हुंदेने एटेमोलोजी कल मीनिंग हुंदेने और जड़े विद्पत्ती वाले हुंदेने वो दूना नू जबत्तक अप पुछ कोछी बना लागे और इत बड़ी पारी दिकत जड़ी आ रही है और यह है कि अपने पार्टी परंपरा ग्रंथां पे बारे जावी करने हैं तो उना दर रेफ्रेंस पांट अपना अंग्रेजी तो लने थाड़े सब्देनाल दिकत ए हो गई इसलिए सामनों प्रणाल करें तो वह प्रचलिक रूप और अलग है लेकिन तुसी मन नहीं तो स्वाब होंना है तरह मन्या नहीं जा सकता मन्या जड़ा है वह उसके फोर बन्या है तरह इस तरह अगर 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 मत की है सब्सक्राइब रूप है अपा यहीं कैसे कि तुछी मन्यों है यही दिक्कत आंदी है कि जदो हपा कि थोड़ा है थोड़ा अपनी पत्रा तो एक चीजानों ग्रहन सब्सक्राइब लोड़ है अगर्षा में सब्सक्राइब गल किती है तुछी शत्कां तो गल किसी रचना सब्सक्राइब लिकिन ओनागा जड़ूरी जिसे शब्द ब्रह्मती गल करते हैं तर्क शाक्र भी सिखना बहुत ज़रूरी है कि वहीं जदों पाए इस साल को पुरु शब्सक्राइब लेकिन अर्थ करांगे किस तरह पुरुष्टा की मतलग हुंदा है तो एक मोलेधिकली या दूसरे में विसक्त शाक्राइब जब्सक्राइब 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 एक दिवार खड़ी है वर संबाद सिल्ड'll होते संबाद शिणूह में तांथ इना सनल स्मस्क्राइब किताब किस्तरा मनना हुआ कि की किताब है वो ता रिषिन दिवानी है थीक है लेकिन किताब नहीं हो तो इसलिए कई सारी चीजां है कि जड़ी मिननों लगड़ा है कि अपने दुबारां तो परिवार्शित करिए और अपने माइंड नूदी कॉलनाइज करिए शाड़ा रेफरेंस पॉइंट अंग्रेजी नहीं हो सकता थाड़ी हो सकती है अपनी हो सकती है साड़ा रेफरेंस पॉइंट इसलिए थारी चीजां नूँ अपां तो लंदी कोशिश करिए कोशिश कर बड़ी मुश्किल आएगी कि बीज़ेदी गल बात सम्झानू जिसक्रां पिख्री आप गल थी बड़ी महतब हों कि पंजाब दिश्वार्वार्वार्व लेकिन संस्टिति या आम का आशा चापता है सद्धेता और व्यवहार है समाज का पो सब्देता है कि दुस्तरे मकान किस परांदे बनाए तुसी सड़का कि दंदियां बनाईयां तुसी की कर दें ओ थारा बाहरी आचार लेकिन संस्टिति ओ है जो ठाड़े पीतर अंदर प्रियोग के दें वाले सत्वन देया थाड़ी संस्टिति है थाड़े शरण चे जड़ा आ गया उती रक्षा करनी ही करनी है तुस्तिता ही है तब देता होर सीज है संस्टिति है इसलगा है सब्द्याचार शब्दे चुकन समेटन भी कोशिच कर दें एवी अपने आप से स प्रियोग है कि अनुप रियोग नों अपना वदाईए और कोशिच करिए कि पंज्याब्दी और संस्टित दें अंत्रम संबंदा ते गालवाद करिए और संजन दी कोशिच करिए कि ब्रह्म शब्द जड़ा जड़ा है जिस तरह किता जानदा है और उसी जो कर घाशा बं जानदा है उस दोनम एक समान रूप से संधिये ताके थाड़ी दिरिश्टी पुले असली गलते हैं जी सर और अच्छा होना में बक्ताव में और थाटे लिए जी निर्वेर सर सब तो पहला ता मैं बहुत-बहुत वदाई देना चाहांगी एस्टी कॉलेज नू पंजाब अबी विपाग नू संस्कृत विपाग नू ते संगीत विपाग नू जेड़े हैं उचेचे उद्धम कर दे रंदेने अजे कुछ दिन पहला आई एक वेबिनार सी शिर्गुट गोविन सिंग जी ते और आज दो मैंने पता लगया कि पागत बाणी बहुत ही वदिया वि देने वो मैंनू लग्या कि जिनाने बहुत ही डेतेल्ज पागत बाणी बाड़े क्योंकि बहुत ज्यादा विश्थारणार जी में डौक्टर सिकंदर जी ने वी क्या कि बहुत जादा समाचाईदा है इदेले कि इनने पंद्रा पंदरा पंदी बाणी जो सिरी गुरुग परमानांची सेंड जी पीपापग सदना थिपपग रामानांची ए जो बाणी इन्नी एदे बारे बहुत लंबा टाइम चाहिदा पर जी में केंदे की गागर्च सागर पर ना ओकम अज ड़क्टू सकंदर जी ने किता बहुत ही बढ़ मुले विचारूना दे जो असी सुने और पगतबारी देहाले नाळ उनना ने सानुक जीवन जाच के की हो जी जीवन जाच होनी चाहिदिये उस बारे चानना पाया ओर मनुख दा किरदार की वेंदा होना चाहिदै और एंवेंदा किरदार मनुखदा होना चाहिदा है, जिस ता माडल सानु पगतबानी दिन्ती है, कि उन्ना चीजानु ते आंच रखना है, इदे नार ही जेडा उन्ना ने अखीर्च अपनु एक प्रशन वी किता, कि पच्छम दा फल्सपा जेडा सादे ते पारू हुंदा जारे है, सानु ते आंदें दी लोड़े, ते विखन दी लोड़े की मनुखदा पगतबानी सानु दास दिया, जेडा क्रिदार की मनुखदा की में दा होना चाहिदा है, सुबा की में दा होना चाहिदा है, जीवन की में दा होना चाहिदा है, कि असी ओदे ते पूरे उत्तरिये, जो पग ती संस्कृत विच ग्रंथ बहुत महत्पूरण। मैं उना दी गालनार सहमता, क्योंकि तारम ग्रंथी तारम दे, के द्री सरोकार ते तारम दे सदानतां दी, जेंद जान होंदे। ती इस शीरी गुरु गंसार विच दो पाक्त बाणी गल कर दे तो सब तो वड़ा जड़ा सड़ी सर्मने गल उतबर के ओंदिया, ओंदिया तारम दे पाक्ता दी, कि जिस बारे, लोक्र सिकंदर सजी ने भी किया, कि हिंदू ने जिवें, कोई हिंदू कहन दा है, कोई मुसल ती बीके विकार हुनता है, हर बंदा अपने तरम वाल जदो किसे नूँ खिच दे, पर जड़ा ब्रह्म तक पहुंचा है व्यक्ति है, उस ये गल नहीं हुनती, ते तरम दे निर्पक्ता दी, एहोजी मिसाल शायद ही किते मिलेगी, क्योंकि जदू असी शीरी गुरु गं गुरुष्ट देृग्गे नत्मस्तक हुने तैसी उथ्यों फिरी शायद, पर ज закончig मिलेगी, मेठ्य तरम मोgle है, भी तरम दे सब जानक रहें बीक विकिते हिम लेगे, क्योंकि मिलेगी, तो बिले मिलेगाय। गुर्गन साब विच्चा है, उथे मुसल्मान, फ्रीज जीवी बैठे होए ने, कबीर जीवी ने, नाम देवी ने, हर पगत, रविदास जीवी ने, हर पगत दी बाणी होथी है, और ए सानुएक सुचजी जीवन जाज दी, से देन देने, जीवें बाबा फ्रीद बाणी च सानुएक सुचजी जीवन जाज दी, से देन देने, अन्तच में ही कहांगी, कि ST College, जिस लिहीते तुर्या है, इसनुवगे बदा उंदे रहें, साड़े ज्यान च वादा कर दे रहें, और प्रफेसर सकंदर जी वर्गे, उगियां शक्सेता नारसान न मलांदे रहन तांकी साड़े ग्यान विच्वी बात वादा होवे, तानवाज, तानवाज मैं, होन में, दक्तर गुरिंदर सेंग जी हांडा, जो की पुझाबी विवाग खाल्सा कालज कर नाल दे विच सेवानी बारयां, और भी अपनी टिपनी या कोई गल साड़े सामने रखन, डक्तर गुरिंदर जी, हलो, डक्साव, चलो, डक्साव जोड़ देने, मैं डक्तर तिलकरा जीनू गुझारिश कारता हां कि अपनी गल रखन, हलो सर, हलो, आजी, आजी, सर जोड़ गेने, आजी सर, पहला तो बहुत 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 बदाई, तो आजी साड़े कोले दे परवार दो, तो आजी दूसरा मैं पुदा इतना डक्साव नो, डक्साव ने आजी बहुत बदीय गदा समय बस्या, ते, की साथ थिता है अजी, पक्तर बारी दी, आजी समाज बेचे, वो जोड़ की ज पक्तर बारी देटरी ने अजी। बहुत बहुता है। बहुता है। बहुता है। बहुता है। बहुता है। बहुता है। ब्रक्टर वीजे शर्मबाजी। बहुता है। बहुता है। इस वाणी में संकलित है। तो ये संकलित शब्ध जो हैं। श्लोक उसमें मानो प्रेम और मानव सेवा का संदेश है। और सबसे बड़ी बात इश्वर के एकत्व को दर्शाते हैं। जो हमें धरम के नाम पर जितने भी हमारे मतभेद और मनभेद और जितनी हिंसा आज तक हुई है। उस सबसे हमें बहुत दूर ले जाते हैं। और संपूर मानव जाती को एक सूत्र में बांधने का प्रयास गरंद के माध्धम से हुआ। और इसकी भाषा अभी भाषा पर हमारे मुख्य वक्ता ने बहुत अच्छी बात की कि भाषा में बहुत दम होता है। और इसकी भाषा जो है वो बहुत मधूर है, सरस है। संगीत के सुरों और 31 रागों में आत्मा से संबंदित जो गूर अध्यात्मिक रहसे हैं। तो जीवन का जो मार्ग दर्शक है, नाम भक्ति है, मानविय संता है, सर्वधरम संभाव की जो भावना है और अपने जो कर्मवाद का संदेश इस गुरुवानी में मिला है। और हम सब को भेभाव से मुक्त होकर स्वतंतर, समता पूर्वक, समाज की जो पुरी रूप रेखा इसमें मौझूद है, वो अपने आप में बहुत सरहानिय है। और हमें एक संदेश देती है, कि हम सब एक ही परमपिता की संतान है। तो अपनी भाषाई अभिवेक्ति, दार्शनिक्ता और संदेश की दिरिष्टी से गुरु गुरंथ साहिब अपने आप में अद्वित्य गुरंथ है और कर्मवाद का जो महत्व यहां पर इस पुवित्र गुरंथ में दिया गया है इश्वर बापति के लिए जो हमारे सामने एक रास्ता खुला है तो यह अपना बहुत बड़ा संदेश है और हमें इस पर अगर देखे तो सभी धर्मों का सरल भाषा में और सरस भाषा में एक अच्छा संदेश मिला है आज के मुख्यवक्ता ने बहुत सभी वक्ताओं को और जिनों ने अपनी टिपनिया दी और विशेश के निर्वेर जी को बहुत बहुत बधाई इस सुंदर विशे को चुनने के लिए और इस चर्चा के लिए धन्या बाद धन्यावाद थैंक्यू बैम थैंक्यू और मैं डाक्टर तिलकराज जी जो की अपनी कोई गल साड़े समने रखन या को विचार देन डाक्टर तिलकराज जी हांजी सर अवाज आरी है हलो हलो हांजी चलो उस्तो पहले सर अगे सर अवाज आरी सर तिलकराज सर चलो उस्तो पहले सरसी डेक्टर ब्लेश जी जा कोई ले लिनिया विचार धन्यवाद निवेर जी सबसे मैं तो जो है सुनने के लिए ही जुड़ा था और सबसे पहले तो मैं आपका भारी हूं आश्यतोस जी का और आपका कि आपने हमें किसी न की जिन माद्यम से कोई न कोई जो हमारी जो असली जो विचार है हमारे जो उनको सुनने का उनके साथ जुड़ने का जो कि आज कि हमारे वरतमान की जो हमारी अध्याप्रपन और अध्यान की जो परमपरा है उसे जो दूर होते ज जा रहे हैं उन्हें ने किसी ने किसी माद्यम सिंग्छ तक जुड़ें बाकि जो है एक दो कल्यानकारी है जो हमारे लिए जो है जो सत्या भी है जिसको मसत्यम संद्रम भी कहते हैं तो उनको उनका संकलन करके आने वाली पीडियों तक जो उनका जो संदेश है उसको पंचाया जाए उनके लिए उसको संजोया जाए और जो ग्रंत है वो केवल मात्र जो है कोई कागज क टुकडे नहीं होते उनके अंदर जो जो है जो संदेश है जो उनके अंदर एक जीवित विचार होता है और वो विचार जो है वो हमसे बात भी करता है जैसे जीवित व्यक्तिक जब उनसे अपना जो समात स्थापित करते हैं तो यह चीजें हैं तो इनको हम जो है इतने जो इ है अधिकारी है कोई गरंथ का वीशा है सबंद है प्रयोजन है वैसे डॉक्टर सिकंदर सिंग ने बड़ अच्छे तरीके से जो है अपने वीशा को रखा है वह इसमें एक बात जो अधिकारी वाली बात के लिए थोड़ी से की टिपनी की थी और उसमें मेरा भी थोड़ा सा कहने का मतलब शैद आसुतों जिसको जादा अच्छी तरह से बता सकते हैं मेरी जहां तक समझ है मैं इसको ऐसे मानता हूं कि यदिकारी से समझ यह यह नहीं कि कोई कोई पढ़ सकता है कोई नहीं पढ़ सकता किसी के लिए कोई डिनायल नहीं होता कोई रिस्टिक्शन्स न आख दी जाए तो उसको कितना वह समझ पाएगा और दूसरे दि मेरी उसकी समझ नहीं होगी तो कहीं वो अर्थ का अनर्थ ना कर दे उसका वास्तविक आर्थ है जब तक उसकी उसकी समझ इतनी डवैलप है यह नहीं है तो यह इस तरह की चीज़ें जो हमारे शास्तरोंเง ही कर है तो तभी यह उन्चीज़ यह को पढ़ंड हैं कौन से वन्यां ग्रंत है जो पढ़े है हम उसके उसका जो मूल भाव है जो मूल उदेश्य है उसको समझ सके हैं उसका सही जो एक अर्थ है उस배त को मैं मैं तो भू सी बात इसमें कहना कहकर अपनी बात को समाप्त करूँगा और आप लोग को आपके जो आज के रिसोर्स पर्संस हैं और जो और गनाइजर्स हैं सभी को मैं अपनी तरफ से धन्यवाद और आभार वेक्त करता हूं धन्यवाद अबने तानवाद सर उनमें डेक्टर तिलकराज जी रूँ बेंती करनांगी अपने विचार रखन डेक्टर तिलकराज जी शायद को टेक्निकली प्रॉब्लम है और जोड़े शी एंप थोड़ी फेर्वन लाग रहा है और तिलकराज सर अवाज आ रही है जोटेने अशी देखो कोई भी सेमिनार कोई भी विचार चर्चा वही वदिया बननी जादी हैं जिदे विच्छ कोई स्वाल हून या उदे विच्छ निकल के कोई नम्यागला हून या उदा कोई समाज देपरा थी कॉंट्रिबेशन किए यह किडिया गल्नातों से साभधान हो सकने हाथ या किडिया गल्लाधों से समाधान कर सकने है हुद है बिच्छ ड्रख्ट्र आसुतोर्श की जो की प्रबुद विजवान उन्न ने खाफी गल्ला रख्या और शाड़े विच डक्टर तिलकरा जी जोड़ गया ना मैंनों भेंती कर दा कि वो अपने विचार देन अजी तिलकरा सर हलो डक्टर तिलक जी आपके आवास नहीं आ रही सर अवाद नहीं आ रही तो मैंने लगदा कार्च ने और शाड़ो तो जिती हैसी जगह दे कोपने नहीं आपके जो कोई स्वाड़ विचार रखन दो बारा डक्टर सिकंदर जी हाँ जी इसकंदर सर हलो सर कोई टेकनिकली प्रोब्लम होगी शाद हाँ जुड़े हुए हैं हाँ जी हाँ जी सर अवाज आ रही है जी आप जी दे हाँ जी हुना रही है आ रही है सर आ रही है अच्छा हाँ जी पहला तो आड़ा सारें दा बहुत बहुत तानवाद जे इनने सोनियां टिपणियां कितियां इनियां सतकार करन जोग टिपणियां ने महत्तकपूर्ण गल्ला ने जेवे डक्तर आशुतोस जी ने दस्या के साड़ा रैफ्रेंस पॉइंट आजड़ा ओहो प्रंप्रातों होना चाहिए यह बहुत महत्तकपूर्ण गल्ला कि अपना रैफ्रेंस पॉइंट मुकंमल रूप दे विच अपना प्रंप्रा तो बना लेगे दूसरी गाल एवी जे असी श्री गुरु ग्रांत साहव दे नुक्ते तो वेखिये ता गुरु ग्रांत साहव दा साम सामी प्रंप्रा जड़ा ओधे नालवी संबाद है यह जड़ों सामी प्रंप्रा संबाद है ता उदे विच जान्दा जान्दा रैफ्रेंस जा संबाद है जड़ा ओ पच्छम नालवी जुड़दा है ते ओ पदार्थक फल्स फे नालवी ओ वाद जुड़ता है ओ दाइरे थोड़े खुले भी होने प्रमपरा थो भी होने चाहिए देने एक गल दा बहुत सोनी गल करी ओना ने अगली एक जड़ी होना दी महात्तपूर्ण गल लेया के असी शाब्दा थे अर्थाँ बारे शावद किया है, उत्पती किया है, शावद दी उत्पती भी ते शावद दा परसंग भी, ये दोवें गलां बहुत महत्त पूर्ण है, पर उदे विच संक्ट ये आज अंदा भी कई वरी तो अडेकोले समेधियां सीमावां हुं दियांने, ये तुसी पुन्ना ब्रीकी दे विच नहीं जा सकते हैंदे ना, जदो दुसी बरता रहां दे समाज कदे आन करना था थोड़े सामने संक्ट आ जा जा पर एक अलनू अंगौलया नहीं कीता जा सकता, क्योंकि जे तुहां नू शावद दे आर्थ सही रूप विच ना समझाए, तुहां डिक कीती हुई सार आरी ब्याख्या तो अड़ा बोल्या होया हार अक्खर उब्यार्थ है, एसली ये गल महत्तकूर ना, इदे विच जडियां तोबाद ये टिपणियां ये ने, दूसरे बाद विच भी सजण ने, पढदे अदकारी दी गल कीती सी, ओ भी सारियां टिपणियां सतकार करन जो दोग साल पहला पंजाबी उनिवर्स्टी वेच एक साइंस दे प्रफेसर ने, जेडा के बाटनी ला प्रफेसर सी, ओसने पावन गुरु पानी पे ता जडा गुरुनान कसावदा सलोह का, ओ बार्तिया एकालोजी दे पर सांग वेचे, ओ थे ओसनो एक तरमदे आन दे मु तुसी ये दे अर्थ ठीक नहीं कर रहे हैं, ओसनो अगुरु प्रफेसर केंदा, केंदा भी सिखाने गुरु गरांत साहवदा ठेका नहीं लिया, के ओ ही गुरु गरांत साहवदे अर्थांदे अदकारी हूँ, तो थे साड़ा उनना यही स्वाद चले हैं, के आसी जिवे मान लोग बेद वारे मैं बेद पढ़ां, एक गलता बड़ी साफ है के जिस तरहां दा मैं शरी गुरु गरांत साहवदा मेरी पावना जुड़ी हुई है, जदों कोई बंदा दूजे तर्म गरांत नूँ पढ़ता है, तो हो पढ़न दा हकता रखता है, पर यह सद के असी पढ़ना शुरू कर देया, ता फिर साड़े सामने संक्ट होंगा, ते ए लगपग सारे तर्मा विच्चा है, हर तर्मा आपने तर्म दीवानी नूँ अपने गरांत नूँ इलाही मन के चलदा है, ते दूसरे आनू वो उस तरह नहीं मान दा, यह संक्ट है, यह सब्साल्तों महत्त पूरना गरी आशुत आई लगारी नूदू भात विच्चों भी सानू जयाभी वाले आनू संक्रित ... तोड़ा विच्रंदी लोड़ा है असी बहुत दूर खड़े हैं यह महत्तपूर्ण गाला यह बहुत सतकार करना ली गाला थे इदे खातर मैं आज शुरू तुसी करो थोड़ा मैं करांगा किसे दिन तो हड़ा रूब रूब रूप रावां गाए थे मैं ता जो अपने का लगे तोर सकी थोड़ा सानू एक दूजे भी सामझा वे बहुत बहुत मेरवानी ही तानवाज सर अजी तिलकरा सर जे वाज जोड़ दिये ते फिर अलो चलो सर अप्पावन सर इन्नू समाप्त करिये स्विचार चर्चानू तिलकरा सर अजी सर जुड़ना चंदे ने दवारा फेर होना श्याद वनादी टेक्निकली प्रोवलों में ते चलो सारे विद्वान सजना दा प्रफेसर साहबान दा खास तोरते डक्टर आशू तोस जी दा ओर भी कोलेज दे जड़े प्रफेसर साहबान ने जिनना ने ओनलाल क्लासीज दे इस टैम दे विच्चों दो-दो कंटे इदेनल जुड़े टेक्निकली प्रोवलों भी काफी हो जांदिया ने इस दुरान प्रफेसर डेनल जुड़े रहे तानवाद सर खास तोरते तानवाद डक्टर से कंतर जी दा किना ने सड़े दिमाग दे जड़े ताले लग्यों सी यह बहुत सरी यह गल्ला जड़ें नम्य स्वाल भी चुक चर्चा देराल जोड़े हर ने नी तरीफ ना करो जी इंदरबायर जी एक गाल ठीक नहीं लाग दिये हैं ने सर एक्ट जोल दे वेचे देखो यह और अब देरे बाद बशेशनी करते हैं ठीक है सर पता किये सदाना मेरा खास तोरते सदा ए यतन उन्दा की जड़ा बंदा जड़े फिल्ड देना उन्हों बलाया जाए हाम तोरते सदा को शेतर युनिवर्स्टी दे बसला है कि एते पाइपती जावा चल दा बोजागा मेरा केड़ा दोस्त है उन्हों तक ना टाक लेना आप जी दी महारत पगतबानी थे बोट बदिया गाल किती बडिया सरीयं गल्ला डूंगियां गल्ला किती या नवियां गल्ला लाप के लिया इस तरह सर अशी बापा बंदा सेंग बहादर ते सेमिनर कराया सी तरह एक्टर सुख द्याल संग ने उन्हान ने पीचडी किती से ते एक और ना दी गडिदे असीन संत नै ज़ो basilडाख बलाया जो लाने गल्ला किती या नविया गल्ला किती या उसी अनुकत बहां तूछ गो है ऑफ दियो यह नहीं से मिश नूफ हुआए regular चाहा व्र और पूज इच व gefallen me मैं भी सोचना मां कि जड़े उस फिल्ड दे माहर विद्वान ने जमें गुरूमत दे तुसी आप जी हो यह और उना नू बलाया जाए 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 विचार चर्चा किती जाए गल बड़ी कमीरता दे नाला एक बजिया मैसिज एक सोप स्किल दे नाला हूं ऐसी धरा अक्जेवलनु बड़ है ते सर बहुत असी तड़े रहनी है कि स्थी कोलेज डी छोटी जी बेंती नू बें चोटे जी सद्दे नू या बड़े शोट टाइम डेए जी आप जी ने सदकार किता अड़े बड़ी मान दी काल है ड़क्टर अशुतोष जी ड़क्टर बल अपन समापन नहीं करना अपना हजे समापन इसलिए उपून सा थी चलाज ची मनुश्य है गाए तो मैंनों लग दाए जो कुछ अपना इंद्रियान आल नहीं कर सकते पकड़ निंपांदे या साधी इंद्रियां ती पकड़ विच नहीं जो आंदा तो बहुत बड़ी समस्य है जिनु सुझांदी साथ समु सबनों मिलके लोड है क्योंकि दूरु साहवान लोग में जो अलगोव किते है वो अपना सोची है कि अपना थोड़ा बहुत पढ़के और सरकारी शप्पा लग जया साधी थाड़े उत्टे पड़न लिखंदा इसलिए अपने नहीं जत्थी कर ली और उपिगरी ला ली तो ओधिकारी नहीं है एक से अधिकाज़काने संगेदनशील होएगा जिड़ शुकंली तयार है जिड़ा ग्रहन करली तैयार है तेसा जो पात्र नहीं हुन पात्र हैं ते आम रिज्या परेष्दर उत्र अतलु ते जहां कि लिए का शुरू कीती है और डॉक्टर सिकंदर जी ने भी उनों समर्खन देता है कि यह उना दावी बहुत आवार व्यक्त करदा है कि यह उना ने कई सारे नवी कि अधावां जड़ी कि अधारी बिती है उसे लिए और निकट पोवेश्य जो अपना आपसे और गल बात करांगे और देख किसे अख करते हैं और जेक्राव ज्यादा समझ प्यादा करता है और जिससे नाल देड़ी गुथिया है जड़ी जड़ी क्वेजिया रिजियों कि उलट बांचियां में बढ़ियां मिल दियाने पागतवानी विच्छे कि नाव जे नभीया डूबी जाए वर्गियां जाए वर्गियां जो उलट पांसरों पट्टी में तो विद्धियां खुले हानू आपस बहुत गहरे समयधारे जिनार लोड है एनी शब्दानाल मैं उमीब करता है कि निकट को विश्यच और कोई ना कोई इस तरह जी चर्च कि वह एजुकेशन दा असली मतलग प्रिए है अधर्वाइस ता अपने अपने सब्देट से ता सारे बैठे ही है करी जारे है जो कर सकने है लेकिन तो मैंनों ख़गता होगा एजुकेशन दी सबस्तों बड़ी खामी है तो उस नो अपना को डारिये उन्हों खोलिए अपन आनवा है सर खेके सर ओफ कर दिया मेठी इया है तो अपने सर तानवा सर तानवा थानवी थानवास तानवा है